हेलो एवरीवन, आप सबका हमारे YouTube channel Gopalganj Bihar blog में स्वागत है। आज मैं अपने ज़िले का हथुआ राजघराने का हथुआ जो क्षेत्र है उसका वीडियो बनाने वाले हैं। क्या आज भी राजघराना वहाँ पर उपलब्ध है या नहीं है, बरकरार है कि नहीं है। चलिए आप हमारे वीडियो में बने रहिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।
चलिए अब हम चलते इस वीडियो के माध्यम से हथुआ राजवार की तरफ, जो पहले बोला जाता था राजघराना रजवार क्या है। तो बिहार के गोपालगंज में हथुआ राजा की एक अनोखी कहानी, जो हथुआ राजा के वो आज उनकी एक अनोखी कहानी है। आज भी उनका साम्राज्य जीवित है, आज भी उनका जो ख़ानदान है जीवित है। वो पुस्तक तक अपना रजवार लेके चलते आ रहे हैं। तो आज हम आपको पूरा हथुआ जितना जो राजघराना है, कहाँ पे उनका बिल्डिंग है, कौन सी कौन सी बिल्डिंग है, उसमें क्या है, हम इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे और बताएंगे। चलिए, ये जो बिल्डिंग है ये आपको दिख रही है, पूरा राजमहल है। हम आप लोग की बता दें कि ये जो महल बनी है, इस महल के निर्माण में पूरा बयालीस वर्ष लग गए। इसके बनने में पूरा बयालीस वर्ष लग गए। इस महल में इस महल में चार सौ पंचानवे रूम हैं। इसकी ऊंचाई गुंबज तक बयासी फीट है। इसकी ऊंचाई गुंबज तक बयासी फीट है। इसकी दीवार की मोटाई चालीस इंच तक है। इसमें जो भी लगा है, जो गार्डर लगा है, वो इंग्लैंड से मंगाया गया है और इसमें जो संगमरमर लगा है वो इटली से मंगाया गया है। इसमें दरबार दरबार हॉल भी है और बुल ब्लू रूम भी है, सिल्वर रूम भी है। ये हम बता दें कि जो राजघराना तो जो राजमहल थी उस समय की ये मंदिर बनाया गया है जब राज चलता था। हम आप लोग की बता दें कि आज़ादी के बाद कई राजा राजघराने थे जो जिनकी अपनी प्रॉपर्टी गवर्नमेंट की सौंपनी पड़ी, लेकिन हथुआ राज राजा के महाराजा मनन साईं अपनी संपत्ति गवर्नमेंट को को नहीं दी और आज भी उनका साम्राज्य बरकरार है। यहाँ के महाराजा ने अपनी राज तीन पीढ़ियों तक राज की। महाराजा किशन प्रताप साईं, बहादुर साईं, महारानी पूनम साईं, युवराज मणि प्रताप साईं, इन्होंने अपनी पूरी तीन पीढ़ियों तक राज की। और हम आपको बता दें कि इस इनकी कई प्रॉपर्टी में आज भी सैनिक स्कूल अलग अलग कॉलेज चल रहे हैं। इनकी जो भी प्रॉपर्टी है आज भी अलग अलग स्कूल और कानून चल रहे हैं। हम ये आपको बता दें कि जो चलिए अब हम लोग ऑलरेडी आ चुके हैं मंदिर की तरफ। ये जो सामने नज़र आ रहा है वो मंदिर है। ये जो पूरा जो रजवार है हथुआ रजवार पूरा ये सत्रह एकड़ में फैला हुआ है। जो मंदिर से लेकर हर एक चीज़ वहाँ पे जो है वो सत्रह एकड़ में फैला हुआ है। हम जो जो रजवार है, जो राजा, जो जो राजमहल है, उसमें अंदर जाना अलाउ नहीं है, माने कोई आम पब्लिक नहीं जा सकता। अगर जाने के लिए सरकारी हमें परमिशन लेनी पड़ेगी तभी जा सकते हैं वहाँ पर भी। और सामने ये जो अंदर माने जो भी राज्य घराना है, माने वहाँ पे जाने के लिए अंदर हमें सरकारी परमिशन लेनी पड़ेगी। हम आपको बता दें कि ये जो तालाब है, तालाब में हमें पता चला है कि महारानी आती थी यहाँ पे तो स्नान करती थी, स्नान करके और ये सामने मंदिर है, यहाँ पे पूजा करने जाती थी। हम यहाँ पे मंदिर के अंदर जाएंगे, मंदिर के अंदर अभी चलते हैं। मंदिर के अंदर हम थोड़ा अंदर आए हैं, यहाँ पर भी अंदर जाना अलाउ नहीं है। हम अभी थोड़ा बाहर हैं, बाहर से माने आदमी आके घूम के जा सकते हैं। अंदर जो माता जी हैं बाहर से दर्शन करेंगे और करके लोग चले जाते हैं। देखिए पूरा यहाँ पे जो भी है लोग आते हैं और चले जाते हैं। यहाँ पे अभी जो रजवार का जो भी माने बिल्डिंग है वहाँ पर कितने में उनकी ज़मीन में जो सरकारी स्कूल चल रहा है अभी, माने सैनिक स्कूल चल रहे हैं जैसे, और सारे कॉलेज चल रहे हैं, बहुत सारे कॉलेज हैं, उनकी बिल्डिंग उनकी ज़मीन में चल रही है। ये देखिए पूरा एकदम लाइटिंग और पार्क की तरफ फुल, और आदमी यहाँ पे आते हैं, कोई भी आ सकता है, घूम सकता है, एंजॉय कर सकता है यहाँ पे। और ये सब जगह पे आना भी चाहिए क्योंकि ये रजवार का जगह है, यहाँ पे एक अनोखी विषपन कहानी मिलेगी। देखिए पूरा पार्क की तरह है, यहाँ पर पार्क आप आए हैं, बैठिए, घूमिए और जाइए। यहाँ पर आके आपको बहुत ज्ञान की बात मिलेगी, क्या कि आज यहाँ पे अनोखी कहानी भी मिल सकती है आप, क्योंकि ये रजवार है। चलिए चलते हैं, ये आप वीडियो में बने रहिए। जब तक के लिए जय हिंद, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अब हमारे वीडियो में बन रही इसी तरह प्लेस और घूमने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए।